नमस्काल, शात्रो आज गांधी जी जिसमें हमने पिछले व्यक्षान में हमने चर्चा की थी भारतिय समात्सासी गांधी जी के सिद्धान्तों की सत अहिंसा और सत्य अगरे के हमने बात की थी गांधी जी का एक और सिद्धान्त है, इस सिद्धान्त के अधार पे ही मात्मा गांधी को आर्थिक विचारा के आर्थिक अर्थिसासी ग्रूप में जाना जाता है उन्होंने सिध्धान दिया था तस्टि सिप, संदख्षक संदख्षा can taste की THIS के मात्मा गांदी ने कहा है cash سमाज में वह भी चिंते थे भारत की गरीभी और की एपनीति को देखके वह नहीं मैं अमीर संक्या में बहुत इस अमीर गरीबी के आधार पे समाज में वर्ग भेड बहुत बाढ़ रहा है, अमीर हमेशा मीर रहना चाहता है, वो गरीब को आगे निहीं बढ़ने देने चाहता है, गरीब कितनी भी महनत करे कितना भी करे लेकिं वो अभाहों में जींवन जीता है, अपना स्रम बेचता है लेकिन उसको मिलता नहीं जो कालमार्स की थोरी है न वर्जंगर्स का सिधान की समाज में जब तक वर्ग रहेंगे वर्ग वेस्ता रहेगी संगर्स होते रहेंगे इसी अधार पे गांधी जी भी प्छिंतित थे और ये संरक्षता का सिधान ट्रश्ची सिप का सिधान उन्होंने एक प्रस्तुत किया इसमें उनका मूल देश यह था कि समाज से गरीबी और अमीरी की जो विशमता है जो आर्थिक विशमता है जो हमेशा से है वो कह रहे हैं इसको कैसे दूर किया जाए उन्हे का पश्चिम में जो पूंजी वाद है वह पूंजी वाद जो है पश्चिम का उसमने पूंजी ओ सरमका उन्हें ब्रोज देखा तो उसमें संगर्स के ज़ैदा उसक्रण्ध загandhign का सिढधान तरुछिए खिवरु पूंजी पति हैं इन्होंने चुकि अपनी महनत से अपनी योगता के बल पर ये पूंजी कैपिटल स्थापित की है इन्होंने ये अपनी महनत से पूंजी बना लिए स्थापित की है इनकों के संरक्षक के रूप में काम करें इनकों ट्रस्टी होना चाहिए ये समाज के संरक अच्छक के नाते इनको उन्होंने बात की और स्रमिकों का कल्यान करना चाहिए सुख सश्चीशिप से संद्रक्ष्षण से गांजी जी का आसे था किसी वस्तु को किसी के संद्रक्षण में रखते रहे जैसे मेरा ये मुबाइल है अगर मैं कहीं बाहर जाता हूँ इसकी आवशकता नहीं मेरे पास अगर दो मुबाइल हो जाते हैं तो एक मुबाइल मैं किसी दूसरे के संद्रक्षण में रखते हूँ यह पुस्तक मैं पढ़ रहा हूँ लेकिन इसको अगर मैं अपने विद्या तो उससे विद्यार्थी का भी भला होगा विद्यार्थी फढ़ेगा तो गांधी जी कहते थे संद्रक्षता याने किसी भी वस्तु को किसी के संद्रक्षण में रख देना यहां पर उनका कहाना धन जो है धन को किसी के संद्रक्षण में रख देना यहां पर संद्रक्षता क कहते हैं किसी के संदक्ष्ण में रख दिया जाए वह कहते हैं व्यक्तिस्यों को समाज का सेवक माने रांदी जी का कहना था उनके संदमागा पैसा पूजी कमा रहा है वो समाज के कल्यान में ही उसको चल रहा है नहीं कोरोनो वाइरस वाला लागडाउन पीरिड आपने देखाऊगा देश में हमने कभी सोचा नहीं था कि प्रदान मंत्री की एक अपील पर प्रदान मंत्री की एक अग्रहे पर हमारे आके बड़े-बड़े पुझी पतियों ने करूनों रुपए एक जटके मे में दे लिए वह यही है फुझी पुझी के अपने कैपिटल के संद्रक्ष के समाझ में एक कमाया वह किसके लिए कमाया घंधी जी कहते हैं समाच पुझी जो है यह हमारी आपकी नहीं है यह समाज समाज की धरोवर है समाज की धरोवर है उद्योपति पुझीपति द्वारा एकत जो भी पुझीपति या उद्योपति जो पैसा इखट्टा करते हैं बुले व्यक्तिकत धन नहीं है बुले यह तो सोसल वैल्थ है समाजिक धन है व्यक्तिकत नहीं है समाजिक धन है इतके को बेच के जो मैं पैसा कर रहा हूं उस पे मेरा स्वामित नी वो पूरे समाज का स्वामित है बोले प्रक्रती जैसे प्रक्रती जो है ना प्रक्रती सब को देती है वो किसी एक की नहीं है प्रक्रती सब की है नदियों का पानी सब के लिए सब को दे रही किसी से पैसा नहीं क भारण दिया कि हमारे भारती समाज में जो सही परवार है इसमें सब लोग कमाते हैं और एक जॉइंट पुझी हो जाती है सब इखटा हो जाती इसमें कुछ व्यक्ति एकाद व्यक्ति ऐसा भी होता है जो कमाता नहीं लेकिन परवार का सदस है न तो उसका पूरा संद्रक्षन उसका संद्रक्षन उसका परवार हो जाता है भोजन पानी रहन सेन उसको सारी की सारी सुरक्षा मिलती है तो इसी प्रका संरक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष्रक्ष चाहिए सनग्षक्ता करने के लिए पूरी तरह से स्वतन्त हो फ्री है कोई सालवजिनिक हित वाधा उतना करें संरक्षक्ता का सिद्दान उत्पादन की प्रक्यति विक्तिकत इक्षा से नहीं, बलकि सामाजिक आफशक्ताओं से निर्धारित होना चाहिए। हम चोस्माज में उत्पादन करते हैं रहिए हम अपने लिए उत्पादन करकtां है। हमारा धे अलक्षिक होना ही चाहिए जंती है सामाजिकता के अधार्ठ समाज में प्रक्यवक्ति आये की अधिक्तम सीमा नहीं थहारित हो। आज हम क्या क्या देख रहा है हमारे हाँ आए की अधिक्तम सीमा नहीं है कुछ लोग करूनों कमा रहे हैं अक्तराताना पेपर में उसके इतने करोड का पैकेज बिला उसकी साला नाम दनी इतनी है बुले यह नहीं होना चाहिए ज़रुद जो है ज़रुद के अधिक बांगन यह अवधान्नाच आलपनिक लगती लेकिशन अश्वालिक है यह अव्यवारिक नहीं है इसको बैवारिक बनां अचीए इसको बैवारिक बना सकते हैं इस मैं क्योंकि प्रतेग व्यक्ति को puam अपनी संपत्थी का स्वामी है उसको अपने हें परवर्थित करना, उसके मांसिक्ता बदलने होगी, कि अपनी संपत्ती के बड़े हिस्से का उपयोग समाज हित्मे करे, और राज को भी कम से कम सक्ती का उपयोग करके, उस संपत्ती को सामाजिक प्रक्यतिक में के लिए प्रोसाइज करना चाहिए, आपने देखा होगा गां और खालों भावे कहते थे कि अमेरों तो उन्हें आगरी कहीं कि आपके पास जो व Close वेकार जमीने दीजे दान दीकार मैं करूँ गाथ चींत Quindi कर देजे मां करोंगा आपकी जो समपत्य यह वो स्रमिकों के स्रम से बनी है इतलिए आपको उसके एक सास करना चाहिए वो कहते हैं पूझी में कोई बुराई नहीं है इसका दुर्पयोग बुराई है गांदी जी का कहना था पूझी जो है उसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन इसका दुर्पयोग जो जब हम करते हैं व सरकार आप लोग हिद में उससे सड़कें मनाईगी नहीं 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 व्यवसाइज स्थापित करके उतमें जन्ता को रोजगार देगी राजकी काये जैते सड़क है वहां है हॉस्पिटल है तलाप है यह संबन किये जा सकते हैं आर्थिक समानता की निव में सविकार करना चाहिए कि मेरे पास जो संपत्ति मेरे नहीं है बलकि समाज़ की है पूरे स्थाइटी की है हम बोले हमको धन जग राए उतना ही करना चाहिए जिससे हमारी दैनिक proper पूरी हो जाए दैनिक आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए ही हमको उतना ध्यान रखना चाहिए गांधी जी ने इशोपने इशोपनिश्रत की ब्याक्या किये वो उससे लेखते हैं स्विक्षा से अपने साध्यों का त्याग करने से व्यक्ति को अपार सुप मिलता है हम देखने हैं गांधी के सिर्दान इस लाव्टान पीरेड में हैं कि हमारे आके टाटा अंबानी अडानी बाबा राम देओ अक्षयकुमार इस सारे करोड़ पती जो हैं पूंजी पती हैं जो देव पती हैं इनोंने एक प्लान मंती के एक आवान पे और संकट की घरी में देखते हुए उन्होंने अपनी संपत्ति टाटा ने तो 1.500 करोड दान कर दिए अब आप सोचिए इतनी करोड़ों दान करना कि आज किसी से आप 5 पैसा मांगें उसको देने में तखलीब होती है लेकिन चुकि संकट का काल है हॉस्पिटल बनाना है अम्वानी ने अपना एक हॉस्पिटल दान कर दिया यह कलाता है संरक्षता मदल आप समाज के संरक्षत हैं आप समाज के ट्रस्टी है और इसी के अधार पे आप को बाड़ना चाहिए यानि धने को द्वारा समपत्ती धन बांटने का अर्थ्य है नहीं है कि गरीब को धन दे दें संपत्ती दे कोगे अगर ऐसा करते हैं वो करते हैं अगर आप ऐसे दे लेंगे सμपत्य अधन तो खापी के उनने में भी एक बलास्ता की बात आएगी खापी कर वो समीर को समाप्त कर देंगी विए अमीरージ libraries जो में इससरे पूंजी भी सुरक्षी तरहेगी और सर्वसाधाराण को उसका لाभ भी मिल सकेगा ये उनका संध्खक्ता का सित्दान लेकिन इसकी कई विद्वानों ने आयोछना की वो कहते हैं विद्वान कहते हैं पुंजी पती को संध्ख्षा के ट्रस्टी बनाने माज से उनकी भावनाएं नहीं बतल जाएंगी कि आपने कहा दिया आप यहां के ट्रस्टी हैं तो उससे भावनाएं नहीं बतल जाएंगी कोई भी पुझी पती अपनी इक्षा से दूसरे के धन का उपयोग नहीं करता और वो अपने जत्तिकार भी नहीं छोड़ेग वो क्यों छोड़ेगा बुले यह जो है यह वास्तों में अब वैबारिक है बुले पुझी पती हिर्दय परवर्तन जो है इससे वो अपनी संपत्ति भाग नहीं छोड़ दें आप सोच रहे हैं कि पुझी पतियों में हिर्दय परवर्तन हो जाए तो वो छोड़ दें चाहिए तो द्योग पतियों ने अपने पुझी को अपनी दैनिक अवशक्ताओं के लूप रखके बाकी को छोड़ दिया तो आज जो गांधी जी का सितांत है सामपरदय संद्रक्षक्ता का सितांत सत अहिंसा का सितांत यह वास्तों में एक सामाजिक परपेंश में सितांत इसलिए उन्हों ने कहा कि बात्तव हिक नहतिक द 지금 के अदार्म और चाहिए में सारे सितांत अहिंसा इंसा संद्रक्षक्ता इससिके अधार पर है गांधी जी एक समाथ सास्थी है, उनको समाथ सास्थी द्रश्ची और द्रश्ची को अधिन करना चाहिए, इसको आप और अधिक अच्छे ते पढ़ना चाहते हैं, तो गांधी जी पे कुछ किताबे हैं, गांधी जी के सिद्धा, समाथ सास्थी विचार है, आपके प्रमु का अध्यन करेंगे कांधी के सभी सिद्धान्दों की आप अच्छे से विस्वर जूट से जानकर या आपको मिल सकती है आज के लिए विद्यार्टू इतना ही कल हम फिर एक नए समाथ सास्ती एक नए भारती समाथ सास्ती को अध्यन में सामिल करेंगे